नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Smart Guide में। दोस्तों अगर आप भी फेसबुक का यूज़ करते हैं तो आप सभी फेसबुक पर स्टोरी ज़रूर डालते होंगे। ऐसे में दोस्तों अगर आपके फेसबुक पर आपके 5000 दोस्त हैं लेकिन फिर भी आपकी स्टोरी पर व्यूज़ काफ़ी कम आते हैं, सौ डेढ़ सौ व्यूज़ ही आते हैं, लाइक्स कम आते हैं, तो ऐसे में दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम आपको आपके फेसबुक की तीन ऐसी ट्रिक्स बताएंगे जो आपको स्टोरी डालने से पहले अप्लाई कर देनी है। और इन तीनों ट्रिक्स को अप्लाई करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी फेसबुक स्टोरी पर इतने ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, इतने ज़्यादा लाइक्स आएंगे कि दोस्तों आप चौंक जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को एक बार एंड तक ध्यान से जरूर देखना, क्योंकि जो ट्रिक बताने जा रहा हूं फेसबुक में, इसीलिए ये ट्रिक फेसबुक ने दी है, लेकिन दोस्तों इनका यूज़ बहुत कम लोग करते हैं। आप स्टोरी तो डाल देते हैं, अच्छी से अच्छी स्टोरी डालते हैं, लेकिन फिर आपकी स्टोरी पर व्यूज़ और लाइक नहीं आते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना आपका टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप इस बटन को प्रेस करके वीडियो को कर दीजिए लाइक, उसके बाद इस लाल बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिखनी है, आपको फेसबुक स्टोरी ट्रिक्स लिखना है और सेट कर देना है। इतना करने के साथ ही दोस्तों आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सो दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया कि आज की वीडियो आप लोग एंड तक जरूर देखना, और वीडियो एंड तक देखने के बाद दोस्तों आप जब इन ट्रिक्स को अपने फेसबुक की स्टोरी में अप्लाई करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी स्टोरी पर कितने ज़्यादा व्यूज़ आते हैं और आपकी स्टोरी कैसे चुटकियों में वायरल होती है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपना जो है फेसबुक एप्लीकेशन ओपन कर लेना है और आप जो भी स्टोरी डाल रहे हैं वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं आपको दिखाने के लिए एक इमेज यहाँ से सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इस इमेज को सेलेक्ट कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा हो, तो यहाँ पर दोस्तों आपको दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, फेसबुक और इंस्टाग्राम। अब दोस्तों आप अगर अपनी स्टोरी डालते होंगे तो यहाँ पर आपके कोई ऑप्शन नहीं आता होगा, लेकिन हमारी स्टोरी पर दो ऑप्शन आ रहे हैं। अब दोस्तों इसका मतलब क्या है, अब दोस्तों आप जब भी अपनी फेसबुक पर ये स्टोरी शेयर करेंगे तो आपकी स्टोरी जो है फेसबुक के साथ साथ इससे इंस्टाग्राम पर भी शेयर हो जाएगी। इससे दोस्तों आपके इंस्टाग्राम पर जितने सारे फॉलोअर होंगे, जितने सारे फ्रेंड होंगे, वो भी इस स्टोरी को देखेंगे, लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे। इससे दोस्तों आपकी स्टोरी पर व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ेंगे। तो ये दोनों ऑप्शन आपको कैसे लाना है, तो इसके लिए दोस्तों आपको अपना फेसबुक एप्लीकेशन जो है ओपन करना है, ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको सेटिंग में जाना है। अब दोस्तों आप जैसे सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको नीचे आना और नीचे यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाएगी स्टोरीज की, तो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टोरी प्राइवेसी का, तो सिंपली आपको यहाँ पर टाइप करना है और यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा ऑलवेज शेयर टू इंस्टाग्राम। तो दोस्तों ये आपकी बंद होगी, तो इस तरीके से इसे आपको इस तरीके से इनेबल कर लेना। बस दोस्तों आपकी ऑप्शन जो है वहाँ पर आ जाएंगी और आप जब भी स्टोरी को अपनी शेयर करेंगे तो आपकी स्टोरी दोनों जगह यानी कि फेसबुक और इंस्टाग्राम पर एक साथ शेयर हो जाएगी। तो काफ़ी कमाल का ये पहला फीचर है, इसे दोस्तों आप लोगों को हमेशा ऑन करके रखना है।
अब दोस्तों चलिए बात करते हैं अपने दूसरी ट्रिक की। तो दोस्तों दूसरी ट्रिक भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब दोस्तों दूसरी ट्रिक को करने के लिए आपको यहाँ पर सी मोर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर आपको टैप करना है और यहाँ पर आप जैसे टैप करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है टैग पीपल का, तो सिंपली आपको यहाँ पर करना है। अब दोस्तों यहाँ से आप जब भी स्टोरी पोस्ट करें तो अपने कुछ दोस्तों को टैग ज़रूर करें। अब दोस्तों इससे फ़ायदा क्या होगा कि आप जब टैग करेंगे तो आपको पता है कि आप जब भी कोई स्टोरी डालते हैं तो आपकी वो स्टोरी 24 घंटे तक रहती है, उसके बाद वो स्टोरी डिसअपेयर हो जाती है। लेकिन अगर यहाँ पर आप जिसे टैग कर देंगे तो वो अपनी टाइमलाइन पर जब दोस्तों आपकी स्टोरी को शेयर करेगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है कि for an additional twenty four hour they control who see it, तो आपको एक्स्ट्रा चौबीस घंटे मिल जाएंगे, यानी कि चौबीस चौबीस अड़तालीस घंटे। तो इससे दोस्तों आपकी स्टोरी पर काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आएंगे, काफ़ी ज़्यादा लाइक्स कमेंट्स आएंगी और हंड्रेड परसेंट आपकी स्टोरी वायरल होगी। तो दोस्तों काफ़ी पावरफुल ट्रिक है, आप लोग अपनी स्टोरी डालने से पहले अपने कुछ दोस्तों को अपनी स्टोरी टैग जरूर कीजिए। तो दोस्तों ये दो सेटिंग ऑन करने के बाद अब आपको तीसरी सेटिंग करनी है जो कि काफ़ी ज़्यादा वीआईपी है और उसे करने के बाद दोस्तों आपकी स्टोरी काफ़ी ज़्यादा वायरल होगी। तो आपको सबसे पहले अपना फेसबुक ओपन करना है। फेसबुक ओपन करने के बाद आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है दोस्तों। उसके बाद आपको सेटिंग में जाना है। अब दोस्तों आप जब सेटिंग में जाएंगे तो एक बार फिर से आपको यहाँ पर स्टोरीज में जाना है। अब दोस्तों आप जैसे स्टोरी में जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाएगी शेयरिंग ऑप्शन की, तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे यहाँ पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाएगी allow other to share your public story to their own story. अब दोस्तों यहाँ पर आपके फ़ोन में नो पर सेट होगा, तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने पब्लिक पर सेट किया हो, तो आपको पब्लिक पर भी सेट कर देना है। इससे दोस्तों आपकी स्टोरी को कोई भी अपनी स्टोरी पर मेंशन कर सकता है, शेयर कर सकता है और वहां पर दोस्तों आपकी फ़ोटो और आपकी स्टोरी का लिंक देखने को मिलेगा। तो इससे दोस्तों आपकी स्टोरी पर काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ बढ़ेंगे, लाइक्स बढ़ेंगे, कमेंट्स आएंगी। तो बस दोस्तों स्टोरी डालने से पहले आपको ये तीन सेटिंग कर लेनी है। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपकी फेसबुक स्टोरी पर कितने ज़्यादा व्यूज़, कितने ज़्यादा लाइक्स आते हैं। सो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के चैनल सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग से टॉपिक के साथ। तब तक हमारा ख्याल रखिए, आपका दिन शुभ हो।